हेलो दोस्तों, welcome to Pariksha Institute, it's me Purushottam Kumar. दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं आपकी डिमांड पर सेट 4 का SECTION A, और यहां पर हम Class 10 का सोल्यूशन कर रहे हैं unsolved का। और अगर आपने अभी तक परीक्षा Institute चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। और अगर इसमें कोई त्रुटि रह जाती है, अगर कोई मिस्टेक रह जाती है तो प्लीज़ आप लोग दोस्तों इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर टाइप कीजिए, जिससे कि मैं उसको सही कर सकूं। और चलिए फॉरवर्ड करते हैं अपने इस सेशन को, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का यहाँ पर हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है read the following passage and answer the question given below it. आपको सबसे पहले क्या करना है, इस पैसेज को पढ़ना है और इस पैसेज के आधार पर आपको नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। तो सबसे पहले हम पैसेज को रीड करेंगे, उसके बाद में इसके नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं इस पैसेज को रीडिंग करना। तो पैसेज है हमारा, cricket is a global passion everywhere from the test match arenas to village green tropical beach and dusty back lots. Cricket is the world second popular spectator, spectator sport after football. The origin of the cricket is somewhere in the dark as all research cons- concert that the game derived from a very old, widespread and uncomplicated past, pastime by which one player served upon object, be it or a small piece of wood or a bowl, and another hit it with a suitably fashioned club. Cricket was the first recorded in 16th century England and it was played in grammar school, farm communities and everywhere in between, but things real took off when 18th century nobles, nobles realized, realized it was a great sport. The first international match was in 1877 when Australia beat England in Melbourne. The match was dubbed a test since the grueling nature of playing over 5 days deemed the ultimate test for any side, but it was Australia's first win on England soil in 1882. At the Oval in London that lead to match between the two nation being christened the Ashes. Ashes. Following the defeat, newspaper published an obituary mourning now the defeat of England cricket, adding that the body will cremated and the ashes taken to Australia. मतलब कि इसमें कहा गया है, इसमें बताया गया है इस पैसेज में कि आपका ये जो क्रिकेट मैच है उसके बारे में बताया गया है। ये बहुत ही अच्छा मतलब एक पैसेंस रहा है, हर जगह का सबसे लोकप्रिय खेल है और बहुत सारे इसमें बीच में मतलब world second popular spectator sport है। मतलब फुटबॉल के बाद में सबसे ज़्यादा अगर लोकप्रिय खेल रहा है तो वो फुटबॉल के बाद में क्रिकेट रहा है और है भी अभी भी। लेकिन इसमें मेन चीज़ ये है कि इसकी शुरुआत जो हुई सिक्सटीन सेंचुरी में इंग्लैंड में से हुई थी और ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में सबसे फर्स्ट टेस्ट मैच खेला गया था और जो कि सबसे ज़्यादा मैक्सिमम सिक्स डेज तक टेस्ट मैच चला था, क्योंकि अब तो फाइव डेज तक चलता है लेकिन पहले तो सिक्स डेज तक टेस्ट मैच चलता था। उसी के बेसिस पर आपको इसको क्वेश्चन जो दिए गए हैं उनको आंसर मतलब करना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है वो है according to the passage how did the game of cricket originated, when was the first international match played. मतलब कब इसकी उत्पत्ति हुई थी और कहाँ पे और वो कब खेला गया था उसके बारे में अभी हमें यहाँ पर बताना है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। The origin of the game has been derived from old widespread and uncomplicated pastime in which one player served up an object, be it a small piece of wood or a ball, and another hit with a suitably fashioned club by the fir- the first international match played in 1877. तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें इसकी Hindi बताई गई है। खेल की उत्पत्ति पुराने व्यापक और जटिल सगल से ली गई है जिसमें एक खिलाड़ी एक वस्तु को परोसता, मतलब कि एक खिलाड़ी जो है एक कोई वस्तु होती है जैसे बॉल टाइप से, उसको वो क्या करता है फेंकता है, और चाहे वो लकड़ी की भी हो सकती है, चाहे वो कोई एक छोटा टुकड़ा हो सकता है या गेंद हो सकता है। दूसरा उपयुक्त फैशन क्लब से के साथ में, मतलब उसके साथ हाथ में कुछ एक मतलब बैट टाइप से होता था और वो क्या करता था उससे उस बॉल को या उस वस्तु को हिट करता था, मतलब मारता था, चोट देता था उस पर। द और यह जो अंतर्राष्ट्रीय मैच था वो सबसे पहले 1877 में खेला गया था पहला मैच, जो इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट जो था वो सबसे पहले 1877 में खेला गया था, वो भी इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों यहाँ पर, Which country played the first international match, why the match between Australia and England were titled the Ashes. तो यहाँ पर एशेस नेम क्यों दिया गया टाइटल, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेला गया जो मैच था उसको एशेस क्यों कहा गया, और साथ ही साथ बताना है कि कौन-कौन से देशों के बीच में टेस्ट मैच वो खेला गया था। The first international match played between Australia and England, Australia's first win on England soil in eighteen, 1882 at the Oval in London led to match between the two nations being christened the Ashes. मतलब पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में खेला गया। 1882 में लंदन के ओवल में इंग्लैंड की धरती पर ऑस्ट्रेलिया की पहली जीत के कारण दोनों देशों के बीच को एशेस का नाम दिया गया। मतलब उनकी जो जीत हासिल हुई और उन्होंने क्या किया था, ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड की ही धरती पर जाकर के इंग्लैंड के बीच खेला था और उसके बाद में वहाँ से ऑस्ट्रेलिया ने पहली जीत हासिल की थी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, cricket came to be known in, मतलब सबसे पहले क्रिकेट सबको पता कैसे चला, कब किस सेंचुरी में हमें मतलब सभी के मतलब सभी को इस, ये न्यूज़ स्प्रेड हो गई क्रिकेट के बारे में, या किस सेंचुरी में ये बात फैल गई कि क्रिकेट भी एक जैसा मतलब अच्छा गेम होता है और सभी उससे परिचित किस सेंचुरी में होने लगे। तो उस वो जो है वो है आपका ऑप्शन दिए रखे हैं यहाँ पे, तो ऑप्शन यहाँ पर दिए हैं the sixteen century, the fifteen century, the fourteen century. तो यहाँ पर इंग्लैंड भी साथ में है, तो आपका डी नंबर यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, the sixteen century in England, मतलब इंग्लैंड से ही स्प्रेड हुई थी, इंग्लैंड के लोगों में ही ये बात फैली थी। चलिए यहाँ पर pick out the word from the passage which is similar to burial and opposite to limited. तो यहाँ पर ब्यूरियल और इसका अपोजिट करना है, तो यहाँ पर ब्यूरियल का हो जाएगा क्रिमेटेड। ब्यूरियल का मतलब होता है दफनाना या दफन करना या दफन, ठीक है। तो यहाँ पर क्रिमेटेड हो जाएगा, इसका सिमिलर है थोड़ा। और लिमिटेड, लिमिटेड का मतलब होता है सीमित, और यहाँ पर हो जाएगा वाइड स्प्रेड, मतलब एक विस्तृत रूप से आप प्रसारित कर सकते हैं यहाँ पर। तो इस तरह से आपके ये सॉल्यूशन हो जाता है अनसीन पैसेज का। आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस क्लास को शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए सब्सक्राइब करके जल्दी से। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।